नमस्कार, आप देख रहे हैं GGS NEWS 24। इस समय हम चुनावी यात्रा में हैं। जिस तरह से त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का हल्ला बोल हो चुका है उत्तर प्रदेश में, अभी सरकार की तरफ से घोषणाएं नहीं हुई हैं, हालांकि बैठकें लगातार जारी हैं। उसी सिलसिले में हम जमीनी स्तर पर आए हैं। आज GGS NEWS 24 पंचायती चुनाव में आज फैसला होगा कि गांव का सरपंच कौन होगा। हर गांव में कुछ ना कुछ प्रत्याशी खड़े हैं, सबका अलग अलग सोच है, सबकी अलग अलग राय है। और हम इस समय हथनौरा फूलपुर ब्लॉक के ग्राम सभा हथनौरा में हैं और ऐसे में ये हथनौरा ग्राम सभा अपने आप में मायने रखता है। यहाँ की जो ताज़ा स्थिति है, उत्तर प्रदेश सरकार बहुत दावे की हैं, कुछ सही है, बहुत सी उसने काम किया है, ये भी सही है। उससे पूर्व की सरकार ने बहुत काम किया है, वो भी सही है, उस और उसने भी बहुत से दावे किए, वो भी सही है। लेकिन इस गांव में क्या सही है और क्या गलत है, ये गांव वाले ही बताएंगे। हम जो साइड में आपको दिखा रहे हैं कि गांव की स्थिति क्या है, गांव में कितना विकास हुआ है, ये कैमरा के सामने हमने पूरी GGS NEWS 24 चुनावी यात्रा में आपके सामने लेके आया है। अब हम पहले जानेंगे यहाँ के लोगों का परिचय और क्या स्थितियाँ हैं। आप आगे आइएगा। क्या नाम है सर?
राजेश यादव।
राजेश यादव जी हैं। आप?
जयराज यादव।
जयराज राहुल जी हैं।
राहुल। राम ख्याल राम मजूर यादव।
जी। जी।
दीपू प्रजापति।
जी।
अंकित यादव।
जी।
सौरभ यादव।
जी।
शिवचंद।
जी।
नितेश।
जी।
देवेंद्र यादव।
देवेंद्र यादव। तो ये जो अभी हम यदुवंशी टोले में हैं, तो इसलिए यहाँ यादवों का जमावड़ा ज़्यादा है। हालांकि हम पूरी स्थिति हम आपको दिखाए हैं कि गांव में हर कास्ट के लोग यहाँ पे हैं और सब में भाईचारे की स्थिति बनी हुई है। यहाँ कोई बेमस्ता की बात नहीं है, यहाँ सब लोग भाईचारे के साथ रहते हैं। लेकिन विकास दर पर सवाल उठते हैं और ये लगातार सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि हमने ग्राउंड रिपोर्टिंग करके चुनावी यात्रा में भी दिखाया कि त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में भले पार्टियां बड़े जोर शोर से अपनी तैयारियों में जुट गई हों, लेकिन स्थिति गांव की क्या होती है ये आप देख सकते हैं। दूसरी बात, सबसे बड़ी बात यह है कि हर चुनाव में बड़े बड़े दावे होते हैं, उम्मीदवार बड़े बड़े दावे लेके आते हैं और सबका फोकस गांव पे होता है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी गांव पर बूथ लेवल की मजबूती के लिए बात करते हैं और बूथ लेवल पे वो भी जोर दिए। अखिलेश यादव जी भी बूथ लेवल की बात करते हैं, मायावती जी भी बूथ लेवल की बात करती हैं, कांग्रेस के लीडर भी बूथ लेवल की बात करते हैं। लेकिन बूथ लेवल की स्थिति जो हम आपको दिखा रहे हैं साइड में, क्या यही है ग्राम सभा? क्या यही है हकीकत? अब यहाँ की तकलीफें हम पूछेंगे एक एक लोगों से कि, कि सबसे बड़ी समस्या क्या है गांव में। चाचा क्या नाम है, फिर से बताइए।
जयराज यादव।
जी, तो क्या समस्या है गांव की?
समस्या क्या है, नाली हाली नहीं है और क्या है।
जी।
और कोई मतलब काम ज़्यादा कुछ नहीं हुआ है गाँव में।
जी। जी।
ये सरकार पैसा दे रही है आवास के लिए लैट्रिन के लिए कुछ लोगों को मिला कुछ लोगों को नहीं मिला।
जी। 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 जी।
हाँ।
कितने लोगों को आवास मिला है?
आवास तो अभी किसी को नहीं हमारे गाँव में एक मिला पहले वाला बाकी किसी को नहीं अभी मिला।
जी। पूरे पाँच साल में आवास मिला ही नहीं है।
हाँ उसमें लैट्रिन मिली कुछ लोगों को मिली कुछ लोगों को लैट्रिन नहीं मिली।
जी।
आवास किसी को नहीं मिला अब नए में।
शौचालय कितने लोगों को मिला है?
शौचालय करीब सबको मिला तीन चार लोगों को नहीं मिला है।
तीन चार लोगों को नहीं मिला है। चाचा क्या समस्या है सब?
सब ठीक है ठाक है।
रास्ते की दिक्कत है।
सब ठीक है ठाक है।
हाँ अब यही नाली वाली का दिक्कत है।
जी। जी।
हाँ नाली है।
तो क्योंकि गांव में सबसे बड़ी समस्या नाली को लेके आ रही है। जी।
अरे हाँ जब पानी का निकास नहीं है तो क्या हुआ?
ग्राम प्रधान का मतलब ये होता है कि गाँव का विकास हो गाँव में सड़कें निकलें नालियाँ सही हों।
जी। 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 तो गांव का गांव प्रधान लेकिन जो स्थिति है गांव की इस स्थिति में ये लग रहा है कि नालियों की सफाई सफाई कर्मी आते हैं कि नहीं आते?
नहीं आते हैं नहीं आते।
नहीं आते हैं। तो आप लोगों ने कभी शिकायत नहीं किया?
किए तो थे प्रधान जी से लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं वो लोग आए ही नहीं।
जी किससे? प्रधान जी से। तो क्या हुआ अच्छा नहीं आ ही नहीं रहे। तो ये स्थिति यहाँ है कि साफ सफाई तो आप साइड में देख रहे हैं कि किस तरह से साफ सफाई का विवरण चल रहा है लेकिन आप देख देख सकते हैं कि नालियों की स्थिति क्या है कि साफ सफाई की स्थिति क्या है। तो आप आइएगा सामने क्या नाम है आपका?
देवेंद्र यादव।
जी।
जो बहरहाल हमारे गांव की स्थिति है इस समय लोगों के पास ना तो लैट्रिन कुछ लोगों को नहीं मिली है आवास की दिक्कत है और पानी निकलने की कोई रास्ता ही ना है और रास्ते की दिक्कत देखी जाए तो हमारे गांव में सबसे ज़्यादा है।
जी। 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 जी।
आप अभी घूम के हमने दिखाया भी है कि कुछ जगह नाली के खड़ंजों के ऊपर से पानी बह रहे हैं और ये सब ग्राम प्रधान की एक ज़िम्मेदारी होती है जो करना चाहिए।
जी। जी।
गांव के लोग इसीलिए मुखिया चुनते हैं कि हमारा कुछ विकास हो, लेकिन अभी तक हमारे गांव में विकास नाम की कोई चीज़ नहीं दिख रही है।
जी।
काफ़ी लोगों को दिक्कत है, जैसे इन लोगों के सामने, घर के सामने पानी निकलने की जगह नहीं है और इन्होंने अपने घरों के सामने सोख्ता बना रखा है, सोख्ता बना रखा है, इन्हें पानी निकलने की बहुत दिक्कत है।
जी। जी जी। जी।
बहरहाल हमारे यहाँ देख ही रहे हैं आप लोग, किसी प्रकार की व्यवस्था नहीं है अभी।
जी।
शौचालय लगभग साठ परसेंट लोगों को मिला है, चालीस परसेंट अभी ऐसे ही है कि जिनके पास शौचालय नहीं है और जिन्होंने बनाया तो अपना खुद के पैसे लगा के बनाया।
जी।
सरकार की पैसे की तो अभी कुछ लोगों को मिला ही तक नहीं।
लेकिन सबसे बड़ी बात तो जो शौचालय की स्थिति है उस पर आप बहुत चिंता जाहिर कर रहे
पानी कहीं ना लगे हो ए झगड़ू।
अभी
हैं कि शौचालय में बड़ी समस्याएं हैं कि यहाँ साठ परसेंट लोगों को ही शौचालय मिला है।
जी जी।
लेकिन प्रधानमंत्री जी का ये ऐलान था कि हर घर शौचालय होना चाहिए, स्वच्छता बहुत ज़्यादा बरती गई, स्वच्छ भारत मिशन चालू किया गया। ऐसे में बहुत से बजट पास हुई है और लोगों ने, समाज सेवी संस्थाओं ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। तो ऐसे में जो स्थितियाँ सामने आई हैं कि इस गांव में हथनौरा में हम लोग आए थे और ये स्थितियाँ पहली चुनावी यात्रा जो इस समय त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की पहली चुनावी यात्रा जी ने ट्वेंटी फोर छः फरवरी से चालू किया था, आज से चालू किया है। तो ऐसे में ये स्थितियाँ हैं। तो बताइए जो प्रत्याशी आते हैं सबके दावे होते हैं, सब ये गांव को दिल्ली की तुलना कर देते हैं, लेकिन जब ये हकीकत होता है, जब उनका चुनाव जब जीत जाते हैं तो स्थितियां सब विपरीत हो जाती है।
जी जी। जी।
जैसे का तैसा आता है, पाँच साल बीत जाते हैं, नरेगा घोटाला, मनरेगा घोटाला, उसके बाद राशन घोटाला, सब घोटाले घोटाले होने लगते हैं।
जी जी जी।
क्या बात है?
दरअसल बात यह है कि जब ग्राम प्रधान हमारे गांव के लोग चुनते हैं तो ग्राम प्रधान कुछ दिनों के बाद तो सही काम करते हैं, फिर बदल जाते हैं। बदलने के मतलब कुछ चमचे ऐसे हो जाते हैं जो उनके लिए खास हो जाते हैं और गांव के बाकी लोग पराये हो जाते हैं।
जी।
इसलिए विकास जो खास है उन्हीं को मिल पाता है और जो बेचारे पराये हो जाते हैं, जो सीधे साधे लोग हैं उन्हें उनको कुछ नहीं मिल पाती।
लेकिन सबसे बड़ी देवेंद्र जी एक आपसे सवाल है कि आप नवयुवक हैं, ऐसे में एक सबसे बड़ी सवाल ये है कि जब प्रधानी चुनाव आता है तो इसमें जो ये होते हैं प्रत्याशी होते हैं वो बड़े बढ़ चढ़ के हिस्से लेते हैं, क्यों?
जी जी। जी। क्योंकि ये झूठे वादे करते हैं, वादों पे खरे उतरते ना। आप देख लीजिए हमारे गांव के प्रधान जो है इसके पहले कुछ वादे हुए, लेकिन आज हमारे गांव में एक भी विकास ना हुआ। विकास नाम का कोई चीज़ ना, हमें तो विकास चाहिए। हमें आप किसी को भी प्रधान बना दीजिए, हमें कोई ऐतराज़ नहीं, लेकिन हमारे गांव की जनता को विकास चाहिए, रास्ते चाहिए, नालियाँ चाहिए, पानी निकलने की सुविधा चाहिए, और क्या चाहिए? गांव के आम आदमी को क्या चाहिए? पेंशन, जो पेंशन लेने लायक है पेंशन चाहिए, जो आवास के पात्र हैं आवास दीजिए हमें।
लेकिन जितनी योजनाएं चलती हैं सरकार देने के लिए बनाती है कि सब हर व्यक्ति तक पहुंचे, उसी लिए चुनाव होते हैं, ये प्रक्रियाएं होती हैं। लोकतंत्र का सबसे बड़ा दावेदार जो मुखिया होता है, सरपंच होता है, वही निकल के आता है, वही सब काम करता है। फिर ऐसी स्थिति क्यों आती है कि अभी किसी भी गांव में चले जाइए, जो स्थितियाँ हैं आठ नौ दस कैंडिडेट खड़े होते हैं चुनाव के लिए, सबके पीछे क्या मंशा होती है कि हम चुनाव क्यों लड़ते हैं?
जी जी। हमारा तो मंशा है कि चुनाव विकास के पे होने चाहिए।
जी।
जो विकास करे उसे आप प्रधान बनाइए, ना तो पाँच साल बाद हटाइए।
जी।
जो विकास करने की क्षमता रखे उसी को गांव का प्रधान बनाइए, ऐसा ना हो कि गांव को भी डुबो दे।
जी। लेकिन ये बताइएगा कि जैसे आज आप विकास की बात कर रहे हैं, लेकिन यदि आप मान लीजिए कल आप प्रधान हो भी गए तो उसके बाद यदि आपने विकास नहीं किया तब क्या होगा?
जी जी। जी। देखिए, ऐसी तो स्थिति आएगी नहीं, अगर आएगी भी तो गांव वाले मुझे निगलेक्ट कर दे फिर दोबारा।
हाँ,
दोबारा जनता के बीच में हम किस चेहरा, कौन सा चेहरा लेके जाएंगे दोबारा वोट लेने।
लेकिन साठ सालों से तो यही आया है कि फला को निगलेक्ट किए, फला को निगलेक्ट किए, आज निगलेक्ट करते करते आदत पड़ गई है। तो ऐसा कब तक चलेगा? कब तक युवा अपनी कमान अपने देश की विकास के लिए पीछे भागता रहेगा?
देखिए, अभी तक हमारे जो स्थितियां थी, लोग कम जागरूक थे, ब्लॉक स्तर तक नहीं जा पा रहे थे, जो जानकारी उन्हें मिलती थी प्रधान के माध्यम से।
जी।
आज हमारा युवा साथी पढ़ा लिखा हो गया है, हर सिस्टम वो देख ले रहा है, अपने फ़ोनों पे देख ले रहा है, लैपटॉप पे देख ले रहा है, ब्लॉक जाके देख ले रहा है। आज के दुनिया में कोई किसी के भरोसे नहीं, खुद अपना काम देख रहा है।
जी।
तो लोगों को पता चल रहा है कि हमारे गांव के लिए विकास में कितना पैसा आता है और कितना खर्च होता है।
जी।
इसलिए कि लोग अब सही कैंडिडेट चुन के सही कैंडिडेट को पसंद कर रहे हैं, इसलिए निगलेक्ट कर रहे हैं। वो सरकार चली गई जब ऑनलाइन पे कुछ ना था, हमारे यहाँ नेट की व्यवस्था नहीं थी कि हाँ ही, अब नेट की व्यवस्था होने के कारण लोग बहुत जानकार हो चुके हैं।
जी। जी।
जी।
तो जहाँ तक ये सवाल है कि गांव की स्थिति चाहे जो भी हो, लेकिन यहाँ की युवा की यही सोच है कि जो भी प्रधान हो वो हंड्रेड परसेंट विकास करे, क्योंकि ये दावे पाँच साल के लिए होते हैं। जो आप दावे करते हैं उसे आप पूरा निभाइए, क्योंकि एक बार जनता से धोखा, जनता बार बार धोखा खाती चली आई है और एक बार फिर आप धोखा देंगे तो जनता टूट जाती है। ऐसे में आप अपने विकास पर जो बातें करें वो पूर्णतः खड़े उतरें, यही सबसे बड़ी होती है। लेकिन त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में जनता की राय जानेंगे। तो चाचा और कुछ कहेंगे प्रधान?
अब कहाँ कहना क्या चाहे हमारा देखिए घर वहाँ देख के आए आपने?
जी जी।
पूरा घर गिर गया, रहने का कोई जगह नहीं है।
जी।
वो आज तक लिख के ले गए, न कोई सुनाई हुई, न कोई बात हुई।
जी। जी।
हाँ बस आगे दो चार महीने के बाद आषाढ़ आ जाएगा, फिर आने का कोई ठिकाना नहीं है।
जी। जी, जब आषाढ़ आ जाएगी, बारिश के समय आ जाएगी, तब समस्या बढ़ जाएगी। लेकिन आप क्या कहेंगे? आप कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि कभी-कभी युवा मौन भी रहते हैं, हालांकि मौन भी रहना चाहिए। तो बताइए, और कोई सवाल है आपके?
मेरा उद्देश्य यही है कि गाँव में अच्छी सड़कें हों, अच्छी नालियाँ हों, विकास हो।
जी। प्रधानमंत्री जी यही कहते हैं कि गांव का विकास देश का विकास।
यस।
हाँ, तो काहे नहीं होता है? इतने पाँच साल दस साल बीतने वाले हैं, फिर ऐसी स्थिति में क्यों नहीं होते?
लोग खुद का बनाने के चक्कर में पड़ जाते हैं और क्या।
खुद के बनाने के चक्कर में पड़ेगा। जो सवाल है कि यदि प्रतिनिधि ही खुद अपना विकास करना शुरू कर दे तो फिर क्या होगा गांव की स्थितियां। लेकिन फिलहाल हम किसी पर आरोप नहीं लगा रहे हैं। चुनावी यात्रा में हम ये दिखा रहे हैं कि हर गांव की स्थिति क्या होगी, गांव की लोग की स्थिति क्या है, ये भी हम दिखा रहे हैं। आने वाले चुनाव में लोग जो वादे करते हैं, क्या वो अपने वादों पर खरे उतरते हैं? ऐसे ही हम हर प्रत्याशियों से बात करेंगे, हर लोगों से मिलेंगे और हर गांव की स्थिति को जानेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।